नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 21 अप्रैल 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के जस्ट बाद में ही आपको एक्सप्लेन पेज वाला वीडियो है वो भी मिल जाएगा, ठीक है। देखते हैं इसको डिटेल में। हमारे पास में जो इश्यूज हैं, एक तो देखो पॉपुलेशन से रिलेटेड जो डेटा रिलीज हुआ है अभी, जिसमें ये बताया जा रहा है कि मिड 2023 में इंडिया चाइना को क्रॉस करके मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएगा, तो उससे रिलेटेड कंटेंट है एक तो वो देखेंगे। दूसरा हम देखेंगे कि कोविड के एक बार फिर से केसेस आने लग गए हैं, तो ये क्या एक कंसर्निंग एक सिचुएशन बन रही है या फिर हमें सोच समझ के कैसे चलना होगा, क्या परिस्थिति हो सकती है वो समझेंगे। तीसरा हम देखेंगे कि स्टेट्स की जो फिस्कल प्लानिंग है उसमें क्या अभी वेरिएशंस देखने को मिल रहे हैं जब से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ स्ट्रिक्टनेस है वो अप्लाई की है, वो समझेंगे। तो ये कुछ आर्टिकल्स हैं, इनको देखते हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज लीगो इंडिया से रिलेटेड एक आर्टिकल है, ठीक है। लीगो इंडिया ये ऑब्जर्वेटरी है, ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी। बेसिकली इससे रिलेटेड एक आर्टिकल 10 अप्रैल को भी आया हुआ है एक्सप्लेन पेज पे। तो इन दोनों आर्टिकल्स को हम मर्ज करके और आपको संडे को वीडियो मिल जाएगा उसका, ठीक है ना। तो संडे मतलब परसों, ठीक है, दोनों चीज़ें हम एक साथ डिस्कस करेंगे। लीगो की पूरी डिटेल भी डिस्कस करेंगे, कैसे काम करती है और वो सारा, ठीक है। तो आज का जो कंटेंट है वो तो हम देखते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है द मोस्ट पॉपुलस कंट्री। अभी देखो यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड की तरफ से जो डेटा रिलीज हुआ है उसके हिसाब से अगर देखें तो इंडिया 2023 के मिड में चाइना को क्रॉस करके हाईएस्ट पॉपुलेशन वाला कंट्री बन जाएगा। एक्सपेक्टेड है कि इंडिया की पॉपुलेशन तो हो जाएगी 142.86 करोड़, जबकि चाइना की रह जाएगी 142.57 करोड़। है तो मार्जिनली ज़्यादा इंडिया की पॉपुलेशन पर ज़्यादा होगी, ठीक है। इसके पीछे क्या लॉजिक है, एक तो फर्टिलिटी रेट है और एक रिप्लेसमेंट रेट, एक एज वाइज डेटा। ये तीन चार सेगमेंट्स होते हैं जिनमें डेटा जो है वो रिलीज़ किया जाता है। अब इससे संबंधित हमने पूरा डिटेल कल एक्सप्लेन पेज पे देख लिया था, ठीक है ना, जिसमें बताया गया कि किस तरीके से पॉपुलेशन चाइना की डिक्लाइन कर रही है। देखो इसके पीछे कई लॉजिक्स हैं, आएगा इसमें एनालिसिस भी, इसमें नहीं है मतलब आगे कभी, जिसमें एक तो कोविड बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है, ठीक है। चाइना की पॉपुलेशन पिछले एक साल में 2022 से अभी तक लगभग 2.3 करोड़ डिक्लाइन कर गई है, ठीक है। 1448 मिलियन पॉपुलेशन थी चाइना की, जो कि घट करके 1425 मिलियन हो रही है। अब आप देख लो लगभग 2.3 करोड़ पॉपुलेशन डिक्लाइन कर गई। इंडिया चाइना को अगर ओवरटेक कर भी रहा है ना, तो उसके पीछे केवल इंडियन फैक्टर्स ही नहीं है, चाइनीज फैक्टर्स भी है। चाइना जिस पेस के साथ ग्रो कर रही थी पॉपुलेशन, उस पेस के साथ ग्रो नहीं कर रहा है, ठीक है। वहाँ पर जो बच्चे हैं यंग एज या फिर चाइल्ड कैटेगरी की अगर बात करें तो पॉपुलेशन कम हो रही है, क्योंकि बच्चे कम पैदा किए जा रहे हैं। नो डाउट इंडिया में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं जिससे कि पॉपुलेशन को हम कंट्रोल कर सकें।
एक तो वो वक्त था जब इमरजेंसी पीरियड में 1975 में जब इमरजेंसी आई थी और उसमें वो 20 सूत्री प्रोग्राम जो लॉन्च हुआ था, 20 पॉइंट फार्मूला, जिसमें ये भी था कि फोर्सफुल स्टरलाइजेशन किया गया था, मतलब नसबंदी कर दी गई थी। तो उसका तो देखो बहुत ज़्यादा रेपरकशंस देखने को मिले थे। फिर उसके बाद में लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था और उसका गवर्नमेंट को भी खामियाजा भुगतना पड़ा था, ठीक है ना। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थी उस टाइम पे। पर अभी जो है ज़्यादातर गवर्नमेंट का जो फोकस है कि कैसे हम पॉपुलेशन को कंट्रोल करें, तो परसुएशन और एजुकेशन है कि लोगों को किस तरीके से हम तैयार कर सकते हैं और कैसे हम लोगों को एजुकेट करें। जैसे आप देखते हो, हम जब भी पॉपुलेशन थ्योरी के बारे में पढ़ते हैं तो माल्थस थ्योरी के बारे में आती है बात कि हाँ भाई जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका ग्रोथ रेट और पॉपुलेशन ग्रोथ रेट दोनों में बहुत गजब का मिसमैच है और वो मिसमैच कहीं ना कहीं आगे बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो पॉपुलेशन कंट्रोल होनी चाहिए। कंट्रोल करने के अलग अलग मेथड्स हैं कि भाई आ, मतलब प्रिवेंटिव मेथड्स यूज़ किए जाए, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यूज़ किए जाएँ, ठीक है, एजुकेशन ज़्यादा से ज़्यादा दी जाए, ठीक है, जॉब में पार्टिसिपेशन करवाओ फी, फीमेल और मेल्स का, जिससे कि वो अपने करियर में बिजी हो जाएंगे तो फिर वो लेट शादी करेंगे, लेट बच्चे पैदा करेंगे। कई फैक्टर्स बताए, ठीक है ना। तो पॉइंट यहाँ पर ये आता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपनी तरफ से पहले हार्श मेथड्स भी अप्लाई कर लिए थे इमरजेंसी के टाइम पे, वो तो देखो इतना ज़्यादा काम नहीं कर पाए थे और करे भी थे तो उनके बहुत सारे नुकसान उठाने पड़े थे गवर्नमेंट को। और दूसरी तरफ अभी की जो गवर्नमेंट है वो ज़्यादा, अभी की गवर्नमेंट मतलब इमरजेंसी के बाद में जो सरकारें आई उन्होंने लोगों को परसुएट किया कि भाई आप अगर छोटी फैमिली रखोगे तो क्या बेनिफिट आपको हो सकता है। तो इस तरीके से एजुकेशन, परसुएशन ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके अलावा कुछ कॉर्जिव मेथड्स भी यूज़ किए जा रहे हैं। वो कैसे हैं कि लोगों को ये कहना कि भाई अगर किसी के दो बच्चों से ज़्यादा बच्चे हैं तो वो गवर्नमेंट जॉब के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि वो इंडिविजुअल्स पे आप प्रेशर डाल रहे हो। नो डाउट ये कारगर साबित हो रहा है कई जगह पे, ऐसा भी नहीं है कि डेटा बिल्कुल फेल हो रहा है। ये जो दो बच्चों वाला जो प्रोग्राम है कि हम दो हमारे वाले, हमारे दो के ऊपर मेथड के ऊपर चलो और वो ही एलिजिबल होंगे गवर्नमेंट जॉब के लिए। पर एडिटर बोल रहे हैं कि इससे भी सही टेंडेंसीज वाले और भी बहुत सारी मेथड्स हैं, उनको हमें अप्लाई करना होगा, कोर्जन को अवॉइड करना होगा, persuasion and education are best, ये चीज़ें बताई जा रही है। अब इसका बेनिफिट क्या मिल रहा है? बेनिफिट ये है कि अगर हम पिछले 10 सालों में पॉपुलेशन ग्रोथ की बात करें ना, तो इंडिया में टोटल फर्टिलिटी रेट है ना वो 3.4% जो 3.4 जो चल रही थी अर्ली नाइन्टीज़ में, 1991 से 2000, 2000 के बीच की बात मान लो, वो अभी 2.1 से भी कम आ गई है, 2 पे ही आ गई है। अब ये टीएफआर क्या होती है इसको हम डिटेल में समझते हैं।
देखो टोटल फर्टिलिटी रेट की अगर बात करें तो एक वुमेन अपनी रिप्रोडक्शन एज जो कि कंसिडर की जाती है 15 टू 49 इयर्स, इस रिप्रोडक्शन एज में अपनी पूरी लाइफ में एवरेज कितने बच्चे पैदा कर रही है, that is total fertility rate. अगर ये 2.1 होती है ना तो इसको बोलते हैं रिप्लेसमेंट टीएफआर। इसका मतलब क्या हो गया कि आप दो माँ बाप के लिए दो बच्चों की एवरेज बात कर रहे हो, जिससे कि माँ बाप की जगह लेने के लिए दो बच्चे हो जाएंगे फ्यूचर में। ठीक है, तो पॉइंट यहाँ पर क्या आ रहा है कि टीएफआर अगर दो या 2.1 या उससे कम है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि हमारे यहाँ पर पॉपुलेशन कंट्रोल हो रहा है। और यही चीज़ यहाँ पे देखने को मिल भी रही है। और ये चीज़ हमें कहाँ से पता पड़ी है? ये हमें नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे या गवर्नमेंट की दूसरी जो स्टडीज़ है उनसे पता पड़ रही है। और इन सर्वेज और इन स्टडीज़ के बेसिस पे ही यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने ये डेटा रिलीज भी किया है। ठीक है, तो पॉपुलेशन स्टेबिलिटी के लिए टीएफआर कितनी चाहिए होती है? 2.1, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो ऐसे में ये बताया जा रहा है कि इंडिया जो है वो अपनी ये टीएफआर रेट बहुत हद तक अभी कंट्रोल कर पाया है। हाँ, अभी भी कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर टीएफआर अभी ज़्यादा है, पर जिन स्टेट्स की बात करें, जैसे साउथ इंडिया के स्टेट्स हैं, साउथ इंडियन स्टेट्स की अगर बात करें तो वहाँ पर टीएफआर बहुत हद तक कंट्रोल आ गई। ठीक है, कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जैसे यूपी, बिहार, झारखंड, मेघालय, यहाँ पर देखो अभी भी बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। पॉपुलेशन एक्सपेंड बहुत जल्दी हो रही है, बहुत ज़्यादा स्पीड से हो रही है, तो यहाँ पर भी कुछ मेथड्स अप्लाई करने की ज़रूरत है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है ना पॉपुलेशन कंट्रोल में, वो है वुमेन एम्पावरमेंट। अगर एक वुमेन पढ़ी लिखी है ना, जितनी ज़्यादा पढ़ी लिखी होगी उतने ही कम उनके बच्चे होंगे, और जितने बच्चे होंगे वो भी उनको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कराने की इनकी कोशिश की जाएगी, तो वो फिर लॉन्ग टर्म में बेनिफिट देते हैं। और साथ में health care facility, education facility, women empowerment, इन पे हमें काम करने की ज़रूरत है। इसके आगे बताया जा रहा है कि अगर हम इंडिया की टोटल पॉपुलेशन की बात करें, जो अभी यूनाइटेड नेशन के द्वारा रिपोर्ट रिलीज है इसमें, तो 15 से 64 जिसको वर्किंग एज ग्रुप बोलते हैं, उसमें इंडिया का लगभग 2/3 पॉपुलेशन है। 2/3 का मतलब आप मानो 68% के लगभग, कल हमने एक्सप्लेन पेज पे देखा था। तो बोले ये बहुत ही एक गजब की अपॉर्चुनिटी है, इसको डेमोग्राफिक डिविडेंड हम बोल रहे हैं कि पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा वर्किंग एज पॉपुलेशन में, तो ये एक अपॉर्चुनिटी भी है। अगर हमने डिसएडवांटेज सेक्शन से बिलोंग करने वाले यूथ और वुमेन इनको स्किल दे दी, एम्प्लॉयबल बना दिया, तो ये इंडियन जीडीपी के लिए भी बहुत बड़ा पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ठीक है, और आने वाले 20 सालों का ये टाइम है जिसमें हम ये यूटिलाइज कर सकते हैं। नहीं तो फिर वही चीज़ है कि जो 15 से 64 साल की उम्र में चल रहे हैं वो फिर आगे 20 साल की उम्र अगर आगे निकलती है, आज अगर 2023 में हम हैं और 2033 2043 तक पहुंचते हैं, 2043 तक, तो इसका मतलब क्या हो गया कि कितने लोग और बूढ़े हो जाएंगे। तो ऐसे में हमें इस एनर्जी को यूटिलाइज करना होगा, ठीक है ना। वर्ल्ड बैंक डेटा के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारे यहाँ पर सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम है, that is low female labour force participation. इसका मतलब हमारे यहाँ पर पढ़ लिख लेती हैं औरतें, पढ़ लिख लेती हैं लड़कियाँ, पर उनको जॉब में पार्टिसिपेट करने का उतना मौका नहीं मिल रहा है। बोले इंडिया में 2005 में फीमेल लेबर पार्टिसिपेशन कितना था, 32%, जो कि अभी कितना चल रहा है, केवल 19%, घट और गया है उल्टा अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए तो। तो इसलिए हमें क्या करना होगा कि वर्किंग एज पॉपुलेशन को हमें यूटिलाइज करना होगा, इस एनर्जी को यूटिलाइज करना होगा, जैसे कि साउथ कोरिया जैसे कंट्रीज ने यूटिलाइज किया। अपॉर्चुनिटी है, चैलेंजेस हैं, चैलेंजेस को एड्रेस करो, अपॉर्चुनिटीज के फायदे उठाओ। ओपिनियन, डिसेंट, डिबेट, इन पे प्रॉपर डेमोक्रेसी के पार्ट है ये भाई, सीधी बात है कि किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं। तो उनको डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करो, इन वैल्यूज़ को मेंटेन करो, डिबेट को, ओपिनियन को, डिसेंट को, कि जो भी आपको प्रॉपर आउटकम मिले डिस्कशन के बाद में उसके ऊपर हमें काम करना होगा। तो ऐसे हम हमारी इस पॉपुलेशन को हार्नेस कर सकते हैं, जो ह्यूमन रिसोर्स है उसको यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आर्टिकल था एक। तो नेक्स्ट आर्टिकल है लेट डेटा फ्लो। अब देखो ये कंटेक्स्ट तो वही चल रहा है, आपको पता है कि इंडिया चाइना को सरपास कर देगा, मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएगा। और ये state of world world population report 2023 जो कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा रिलीज की गई है उसका पार्ट है। अब देखो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से क्या डेटा है। तो देखो वैसे तो सेंसस हो जानी चाहिए थी 2021 में, पर वो सेंसस अभी तक भी नहीं हुई है। 2024-25 तक उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो एडिटर वो सीधा बोल रहा है, और ये फैक्ट भी है कि जब हमारा खुद का ही डोमेस्टिक डेटा अवेलेबल नहीं होगा तो हमें फिर इंटरनेशनली जो डेटा पब्लिश हो रहा है, जो कि इतना ज़्यादा क्रूड नहीं होता है कि घर घर जा कर के वो पूछते हैं, वो भी जो और एग्जिस्टिंग सर्वेज हैं उनकी डेटा को कलेक्ट करके फिर अपनी एक कहते हैं ना कि एक्स्ट्रापोलेशन करते हैं, है ना, प्रोजेक्शन करते हैं कि हाँ जी इतनी पॉपुलेशन हो जाएगी इंडिया की कोई इतने टाइम के बाद में, तो वो उन चीज़ों पे हमें रिलाई करना पड़ता है, ठीक है। तो एक तो सेंसस बहुत ज़रूरी है टाइम पे होना। दूसरी चीज़ आती है कि एनएसओ के अकॉर्डिंग अगर देखें तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर सर्वे है वो 2022-23 के लिए हुआ और उसका डेटा है वो हो जहाँ तक है 2024 के इलेक्शन होने के बाद में ही रिलीज होगा, पहले कोई चांसेस लग नहीं रहे। तो ये जो सर्वेज होता है, अब ये देखो नेशनल स्टेट एनएसओ का जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर सर्वे है, इससे क्या पता पड़ेगा कि फैमिली में क्या इनकम है, कितना पैसा खर्च कर रहे हैं, गरीबी का पता पड़ता है। उसके अकॉर्डिंग फिर आप प्लानिंग कर सकते हो, आप अपनी स्कीम्स के लिए बजटरी एलोकेशन कर सकते हो, वो सारी चीज़ें। तो वही बात आ गई कि स्टार्ट्स के बिना कैसे काम चलेगा। तो कंट्री का जो स्टैटिस्टिकल सिस्टम है उसको हमें ग्रो करना पड़ेगा, उसको हमें इम्प्रूव करना ही होगा।
नहीं तो फिर बाद में हमें चीज़ों, वही चीज़ है कि हमें रियलिटी का पता ही नहीं पड़ेगा। ठीक है, poverty, inequality, GDP, consumer price index, inflation, ये सारी चीज़ें इन सर्वेस के सर्वे होते हैं, जो ये रिपोर्ट रिलीज होती हैं, एक मतलब कुछ सेंटर्स पे इनके बारे में जानकारी ली जाती है, तभी तो पता पड़ता है। तो बोले ये हमें बहुत ज़रूरी ध्यान में रखना होगा, नहीं तो फिर क्या होता है, अलग अलग सर्वेस पे आप रिलाई करते हो प्राइवेट एजेंसीज या इंडिविजुअल्स के द्वारा किए हुए सर्वेस पे, और फिर उनमें आता है कॉन्ट्राडिक्शन। अब आप उन पे ब्लाइंडली रिलाई नहीं कर सकते। जैसे हमने प्रीवियसली भी एक आर्टिकल डिस्कस किया था स्टार्ट्स को लेकर के, जिसमें बताया था कि अरविंद पनगड़िया जी और विजय विशाल मोरे जी, इनके द्वारा अपनी रिसर्च में ये बताया गया कि लॉकडाउन के टाइम पे गरीबी इतनी ज़्यादा स्पीड ज़्यादा नहीं बढ़ी थी। जबकि दूसरी तरफ स्टेट ऑफ वर्किंग इंडिया 2021 की जो रिपोर्ट अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के द्वारा, उसमें ये बताया कि गरीबी बहुत ज़बरदस्त बढ़ी है। तो अब आप बताओ किसको मानोगे अपने लिए? कॉन्ट्राडिक्शन हो गया ना। अब वहीं पर अगर गवर्नमेंट का प्रॉपर डेटा अवेलेबल होता तो ये कॉन्ट्राडिक्शन को अवॉइड किया जा सकता था। इसके अलावा आज अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर लो या कुछ भी बात करें तो सी एम आई ई का जो डेटा है उसके ऊपर डिपेंडेंसी रखी जा रही है। क्यों भाई? आपके पास में स्टार्ट्स के लिए पूरा एक सेपरेट सिस्टम अवेलेबल है, प्रॉपर टाइम पे अगर सिस्टम इंप्लीमेंट कर दे, अपनी पॉलिसीज़ को सेंसस कंडक्ट कर ले, तो ये प्रॉब्लम आए क्या? बिल्कुल भी नहीं। तो बोलो पॉलिसी मेकिंग में डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप सेंसस पोस्टपोन कर रहे हो, इसका मतलब आप रियलिटी से मुंह मोड़ रहे हो, और रियलिटी से मुंह मोड़ना कोई जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता उस चीज़ का। तो पॉइंट यही है कि सही टाइम पर सही तरीके से डेटा कलेक्ट होता रहना चाहिए और सेंसस को अब जल्दी से जल्दी कंडक्ट करा देना चाहिए। और ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि 1870 से 1872 से लॉर्ड मेयो के अंडर में सेंसस स्टार्ट हुई थी और 1881 से फिर डिकेडल सेंसस स्टार्ट हो गई थी, 1881, नाइनटीन, 1891, फिर 1901, ऐसे 10-10 साल की। बोले ये इंडिपेंडेंस के बाद में पहला ऐसा केस आया है जब सेंसस जो है वो पोस्टपोन्ड हुई है, और वो भी इतना ज़्यादा। नो डाउट पेंडेमिक एक अपने आप में प्रॉब्लम थी, पर पेंडेमिक के बाद में जब नॉर्मल लाइफ स्टार्ट हो गई तब तो कम से कम सेंसस कंडक्ट करानी चाहिए थी। तो ये पॉइंट यहाँ पे आ जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल है Covid wave part of the tide. देखो के श्री, श्रीनाथ रेड्डी जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। सार्स कोव टू के केसेस फिर से आ गए, बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। पहला सवाल, क्या ओमिक्रॉन वायरस फिर से आ गया है या फिर नया कोई वेरिएंट है, या हमें मास्क लगा करके फिर से जाना चाहिए, मास्क कभी भी पब्लिक प्लेसेस पे जाएं, या फिर जो एग्जिस्टिंग जो भी वैक्सीन्स अवेलेबल है उनमें कुछ अपडेट करने की ज़रूरत है, या फिर जो एग्जिस्टिंग है वही चल जाएंगे, ट्रैवल रेस्ट्रिक्शंस क्या इम्पोज करनी चाहिए, बहुत सारे सवाल हैं। तो राइटर जो है वो साफ-साफ ये कहना चाह रहे हैं कि नो डाउट केसेस बढ़ रहे हैं, पर सीवियरिटी की बात करें, बीमारी की बहुत ज़्यादा गंभीरता की बात करें, तो वो सीवियर केसेस अभी कम आ रहे हैं। इसका मतलब केसेस हैं पर डेथ रेट या फिर जो एक क्रिटिकल सिचुएशन होती है ना, वो थोड़ी कम देखने को मिल रही है। और एक चीज़ हमें ये भी समझनी होगी कि SARS CoV two that means COVID nineteen है ना, ये हमारी लाइफ का परमानेंट मेंबर बन चुका है और जो रेस्पिरेटरी रिलेटेड जितने भी वायरसेज हैं उन्हीं में से एक ये इंक्लूड हो चुका है। फ़र्क इतना सही है कि ये सीजनल कैलेंडर को फॉलो करेगा, एक साथ तो आता नहीं है, किस टाइम पर किस तरीके की सिचुएशन क्रिएट होगी तब ये वायरस जो है वो अपना असर दिखाएगा। तो बोला हमें यहाँ पर समझने की ज़रूरत है कि ये वायरस का बिहेवियर क्या है। इस वायरस के बिहेवियर को हमने अच्छे से एक्सपीरियंस किया है पिछले तीन चार सालों में, तो उसी एक्सपीरियंस को हमें अप्लाई करना होगा। ठीक है, अभी जैसे जो एक वायरस का वेरिएंट, इस वायरस का वेरिएंट निकला है दैट इज आर्कटूरुस। ठीक है, आर्कटूरुस, आर्कटरस या आर्कटूरुस जो भी बोलो आप, तो ये इसको पहले बोला जाता था X B B one point one six. ठीक है, अब इसमें ये बोला गया है कि डब्ल्यू एच ओ इसको वेरिएंट अंडर वॉच के कैटेगरी में डाला है। इसका मतलब ये कि भाई इस पे हम फोकस रखेंगे कि इस वायरस का क्या बिहेवियर है, कोई मतलब ये बीमारी को खतरनाक तरीके से फैला रहा है या फिर हल्की फुल्की माइल्ड डिजीज करके और फिर निकल जा रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से अंडर वॉच है डब्ल्यू एच ओ में। ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न के तौर पे नहीं डिक्लेयर किया है। वेरिएंट ऑफ कंसर्न का मतलब क्या होता कि बीमारी को ज़बरदस्त तरीके से फैला फैलाए। अब देखो बात ऐसी आ रही है कि जिस तरीके से कोविड का जो डेल्टा वेरिएंट आया था 2021 में, हमारी जो सेकंड वेव आई थी, उसमें जिस तरीके से डेथ्स हुई थी, बोला वैसा तो देखो चांस अभी लगता नहीं है। पर यह बात पक्की है कि जिन लोगों ने वैक्सीन ले लिया है ना, उनका भी अब इन्फेक्शन के चांसेस बन गए हैं, क्योंकि वैक्सीन आपने लिया आज के एक साल डेढ़ साल पहले, अब उन वैक्सीनेशन के बाद में आपकी बॉडी भी जो है वो कहीं ना कहीं वही चीज़ है कि फाइट करने की जो आपकी एंटीबॉडीज़ हैं वो भी अब धीरे धीरे रुक जाती हैं कि हाँ भाई इन्फेक्शन नहीं आ रहा है कोई तो ठीक है। अब क्या है कि आपने अगर बूस्टर डोज ले रखी है तो तो चांस है कि फाइट कर ले, पर अगर फिर भी कोई नया वेरिएंट आ गया जिसने अपने आप को म्यूटेट कर लिया वायरस के वेरिएंट ने, तो हो सकता है कि जो हमने हमारे चारों तरफ हमारी प्रोटेक्शन शील्ड बना रखी है उस वैक्सीनेशन के बेसिस पे, उसको भी वो ओवरकम करके और फिर बाद में हम पे अटैक कर दे, तो ये भी एक अपने आप में प्रॉब्लम है। ज़्यादा रिस्क किसको रहती है? हमेशा उनको जो इम्यूनो डेफिशिएंट है या इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पर्सन है। इसका मतलब क्या हुआ, वो लोग जिनकी इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान है, चाहे फिर वो किसी बीमारी की वजह से हो या जेनेटिकली हो, किसी भी वजह से भी हो सकती है, या फिर बूढ़े लोग। ठीक है, तो ऐसे में इन इस कैटेगरी में आने वाले इंडिविजुअल्स को थोड़ा ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि रेस्पिरेटरी रिलेटेड जो इन्फेक्शन है वो देखो नॉर्मल रहता है, ठीक है ना, सीजन के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है। इन्फ्लुएंजा जैसे वायरसेस हैं वो ही अभी तक इन्फेक्ट करते रहते हैं, चाहे आपने कितने ही टूल्स तैयार कर लिए होंगे अपने प्रोटेक्शन के लिए। ठीक है, फिर आगे ये बताया जा रहा है कि एक कहते हैं ना कि बिहेवियरल मैनर में, कहते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का जो मेथड था ना, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जा रहा है कि अगर आप कहीं मास गैदरिंग में जा रहे हो, देखो केसेस बढ़ रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, हाँ डेथ्स हो रही हैं उनमें कमी है, तो इसलिए हम ज़्यादा टेंशन नहीं दे रहे हैं, पर सवाल ये है कि ये जो इन्फेक्शन है इससे भी कैसे बचा जाए और क्या मास गैदरिंग में जाएं कि नहीं। तो देखो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर करने की ज़रूरत है, सेंसिबल प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है, ठीक है। मास्क लगाओ, हाथ धोते रहो, ठीक है, ज़्यादा क्राउड हो तो अवॉइड करो उस गैदरिंग को, या फिर अगर मास गैदरिंग कर रहे हो तो क्लोज एरियाज में नहीं, ओपन एयर में करो, ठीक है। वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही है। तो बोलो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर करके हम बच सकते हैं, खुद को बचा सकते हैं। फिर आगे बताया जा रहा है कि ऑब्जर्वेशन प्रॉपर होना चाहिए, सर्विलियंस प्रॉपर होना चाहिए कोविड के रिलेटेड जो भी केसेज आ रहे हैं उनसे रिलेटेड। जैसे यहाँ पर बताया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन जो है वो अपने आप को म्यूटेट कर लेता है, तो जेनोमिक आइडेंटिफिकेशन होना ज़रूरी है कि नया जो वेरिएंट है अगर उसमें कोई ज़्यादा ऐसा कोई चेंज आ गया जो कि एग्जिस्टिंग जो भी वैक्सीन्स है वो उसको टैकल नहीं कर सकते, तो उस केस में फिर हमें हमारी रिसर्च पे भी काम करना होगा। इसी तरीके से इंटरनेट, आज देखो इंटरनेशनल माइग्रेशन जो है वो रीस्टार्ट हो चुका है, तो ऐसे में क्या किया जा रहा है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि दो लेवल के ऊपर काम किया जा रहा है इंटरनेशनल सर्विलियंस में। ग्लोबल माइक्रोबियल सर्विलियंस सिस्टम है वो काम कर रहा है कि कोविड नाइन्टीन के डेंजर को हम कैसे टैकल कर सकते हैं। पहला तो ये कि माइक्रोबियल सर्विलियंस जो है, वाइल्ड लाइफ हो या वेटनरी पॉपुलेशन हो या ह्यूमन हो, मतलब किसी भी तरीके से जो भी आप कह सकते हैं ना कि कोविड के लिए जो भी स्टे करने का जो प्लेस हो सकता है, एक इंसान भी हो सकता है, मानव भी हो सकता है, जानवर भी हो सकते हैं, और वहां से फिर दोबारा से इन्फेक्शन फैल सकता है। तो बोला इनके बीच में जो सर्विलियंस है ना वो इंटीग्रेटेड होना चाहिए। इससे पता पड़ जाए कि कहीं जानवरों में इन्फेक्शन है, कहीं होस्ट जानवर तो नहीं बन गए हैं, ठीक है, एनिमल्स बन गए, तो उस तरीके से हम अलर्ट हो सके। और दूसरा पॉइंट ये बताया जा रहा है कि सभी कंट्रीज के बीच में एक्यूरेट इंफॉर्मेशन शेयरिंग हो। इसका मतलब ग्लोबल सर्विलियंस सिस्टम जो है वो इतना अलर्ट रहे कि किसी भी कंट्री में कोई नया वेरिएंट अगर डिक्लेयर डिटेक्ट हुआ है तो उसके बारे में ग्लोबल अलार्मिंग सिचुएशन या ग्लोबल सायरन बजा दिया जाए कि हाँ जी ये आ गया है नया वेरिएंट, तो आप थोड़ा बच के रहें। तो इससे क्या बेनिफिट हो सकता है कि कोविड ने जो हमें मार मारी है ना उससे हम सीख सकें। तो इसके लिए क्या चलता है, नेटवर्क्स का एक पूरा नेटवर्क्स का सिस्टम। जैसे वन हेल्थ है, one health quadra quadripartite, that means चार यूनाइटेड नेशन की एजेंसीज का ये ग्रुप है जो ऑपरेट कर रहा है, जिसका नाम है वन हेल्थ। ये नेटवर्क है जिसमें यूएन का food and agriculture organisation, world world organisation of animal health, United Nation environment and programme and W H O, ये चारों मिलकर के काम करते हैं। इसके अलावा दूसरे और भी नेटवर्क्स ऑपरेट कर रहे हैं, जैसे एपिडेमिक इंटेलिजेंस, ओपन सोर्स, ठीक, फ्रॉम ओपन सोर्स। इसके अलावा global outbreak alert and response network GOARN, ये सारे मिलकर के क्या करते हैं, यही चेक करते रहते हैं कि कहीं कोविड का नया वेरिएंट तो नहीं आ गया। आ गया तो अलर्ट कर दो कि हाँ भाई इस देश में ये कोविड वेरिएंट आया है, इस देश से अगर आपके देश में कोई फ्लाइट आई है तो भाई अलर्ट पे आ जाओ, ठीक है। तो कन्वर्जेंस से बेनिफिट क्या हो जाएगा कि शुरुआत में सही परिस्थिति पर ही इन चीज़ों को टैकल किए जा सकती है, नहीं तो आपको पता है कोविड क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। फिर लास्ट में ये बोला जा रहा है कि कोविड से जो हमने बातें सीखी है ना, वो बाकी दूसरी बीमारियों पर भी अप्लाई की जा सकती है कि कैसे आप डिजिटल सेगमेंट को यूज़ कर सकते हो, डेटा कलेक्शन कैसे कर सकते हो, कैसे हम बीमारी को फैलने से रोक सकते हैं। तो कोविड के लिए जो हमने चीज़ें सीखी हैं या अप्लाई की हैं, बोलो वो बाकी जो इन्फेक्टियस डिजीजेज हैं, फैलने वाली जो संक्रमणकारी बीमारियां होती हैं, उनसे भी हम बच सकते हैं, ठीक है। तो ये आर्टिकल हो गया एक। नेक्स्ट आर्टिकल है more room to spend. Article को लिखा है आदिति नायर जी ने। देखो यहाँ पर सीधा जो फोकस है वो ये कि अभी स्टेट गवर्नमेंट्स जिस तरीके से अपना फिस्कल मैनेजमेंट कर रही है, उसमें दो बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिल रही हैं। एक तो ये moderation in state government of budget borrowing. इसका मतलब क्या हुआ कि एक तो आप बजट में अपना पूरा प्लान बताओ कि हाँ ये स्कीम है, इन स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करने का तरीका है, ये तो है खर्चा। और एक दूसरा आप बता दो कि ये रेवेन्यू आ रहा है, यहाँ से हमारे पास पैसा आ रहा है, ये प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट कर रहा है, ये सारा, और ये खर्चा जो है, एक्सपेंडिचर जो है, वो जो रिसिप्ट है उसके कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा जा रहा है, तो ऐसे में सरकार को उधार लेना पड़ेगा। ये तो हो गया बजट बेस्ड बोरोइंग। अब क्या है कि आपने एग्जीक्यूटिव लेवल पे कोई स्कीम लॉन्च कर दी और उसमें फिर आपको बोरोइंग करनी है जो कि आपने बजट में मेंशन नहीं किया। अब क्या होगा कि आप उस एक्स्ट्रा पैसे को जब आप उधार लोगे तो आपको विधानसभा में जो डिबेट होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करने की नौबत नहीं आ रही। इसका मतलब ऑपोजिशन आपकी अकाउंटेबिलिटी सेटल करने में फेल हो जाएगा। भाई सीधी बात है, अगर आप बजट में कोई डिमांड की बात करोगे तो उसमें तो आराम से विधानसभा में डिबेट होगा और अपोजिशन पार्टी वाले ऑब्जेक्शन कर देंगे भाई इतना पैसा किस बात का, ठीक है। पर वहीं पर इलेक्शंस का टाइम आ रहा है मान लो, तो सरकारें वोट लुभाने के चक्कर में पैसे खर्च कर देती हैं, स्कीम्स जो है इस तरीके से लॉन्च कर देती हैं जिनका लॉन्ग टर्म में नुकसान होता है। तो वो जो चीज़ें हैं ना, वो कहीं ना कहीं ऑफ बजट बोरोइंग में चली जाती है, क्योंकि सीधी बात है नेता लोग जो है अपने पॉकेट से तो पैसा खर्च करेंगे नहीं, पैसा कहाँ से आएगा? सीधी सी बात है, या तो टैक्स ज़्यादा लगाओगे, टैक्स लगाओगे ज़्यादा तो जनता वैसे वोट नहीं देगी, तो टैक्स का ऑप्शन तो वैसे कम हो गया। अब क्या बचता ऑप्शन? बच गया एक, उधार ले लो। अब ये नहीं, जनता को ये नहीं पता रहता ज़्यादातर, आप पढ़ रहे हो आपको तो पता है कि वो जो लिया हुआ कर्जा है जिसके बेसिस पे लोगों को फ्री में बिजली दी जा रही है या कुछ भी दिया जा रहा है फॉर एग्जाम्पल, है ना, तो आपका फिर वो बर्डन आपको ही उठा, उठाना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है आज सरकार किसी पॉलिटिकल पार्टी की, कल को दूसरी आ जाएगी। तो ऐसे में जो ऑफ बजट बोरोइंग है ना, ये ज़्यादा होना स्टेट के लिए बहुत, फाइनेंशियल सिस्टम के लिए बहुत गलत होती है। भी सीधी बात है, अगर आप उधार लोगे तो ब्याज भी देना ही पड़ेगा, और ब्याज दोगे तो ध्यान तो पड़ेगा ही आपके ऊपर। तो इस तरीके से ऑफ बजट बोरोइंग का जो सिस्टम है वो कम हो, ये चीज़ कहीं ना कहीं अभी ट्रेंड में देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी बात है कि स्टेट गवर्नमेंट्स थोड़ा सा सोच समझ के आगे चल रही है। दूसरा ये कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक interest free loan scheme launch की गई थी कैपिटल एक्सपेंडिचर को सपोर्ट करने के लिए, कि भाई स्टेट्स जो हैं वो कैपिटल एक्सपेंडिचर को प्रमोट करे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बजाय। कैपिटल एक्सपेंडिचर में क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर में रेल, रोड, इलेक्ट्रिसिटी, इनकी फैसिलिटी आपने डेवलप कर दी, तो बोले इसका मल्टीप्लाइंग इफेक्ट आता है और इकोनॉमी को लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स मिलते रहते हैं। तो उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये स्कीम लॉन्च की। बोले इन दोनों का बेनिफिट अभी देखने को मिल रहा है। पहले तो क्या होता था कि स्टेट जो है वो ऑफ बजट बोरोइंग कर लिया करते थे और उनके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई लगाम नहीं लगाती थी, पर अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने साफ साफ कह दिया कि जी आपको जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल जो मिलता है article nine two ninety three clause three के बेसिस पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में, बोला अगर वो आपको चाहिए है या फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कंसेंट के हिसाब से, तो आपको अपनी ऑफ बजट बोरोइंग्स को कंट्रोल करना पड़ेगा। क्योंकि सीधी बात है कि स्टेट गवर्नमेंट को अगर पैसे की ज़रूरत है ना, मान लो बॉन्ड रिलीज करना चाहती है स्टेट गवर्नमेंट पैसा मार्केट से उठाने के लिए, तो उसके लिए पहले सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लिया जाता है। क्यों कि भाई स्टेट गवर्नमेंट पहले से बैंकरप्ट है, मान लो पहले से लिया हुआ पैसा रिटर्न नहीं कर रही है, तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट अगर मना कर दे कि स्टेट, ये स्टेट जो है ये बैंकरप्ट है, इसको मत दो भाई पैसे, तो ऐसे में फिर बॉन्ड रिलीज करने का भी कोई मतलब नहीं बनता, कौन इन्वेस्ट करेगा ऐसे स्टेट बॉन्ड्स में, स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड्स में। तो ऐसे में आर्टिकल 293 जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की कंसेंट लेते हैं स्टेट्स, तब जाकर के काम होता है उनका जो उधारी लेने का सिस्टम है। अब यहाँ पर अगर स्टेट गवर्नमेंट अपने मनमाने तौर पर ही अगर ये जो ऑफ बजट बोरोइंग करते रहेंगे तो इसका मतलब क्या हो गया, फिस्कली प्रूडेंट नहीं चल रहे, वो स्टेट गड़बड़ कर रहे हैं अपने यहाँ पे, ठीक है। तो वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट कंसेंट नहीं देगी तो उनको उधार लेने में जोर आएगा कि नहीं। तो इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट की गाइडलाइन के बेसिस पे, स्ट्रिक्ट गाइडलाइन के बेसिस पे कि भाई आप, आप जो है ऑफ बजट बोरोइंग को बंद करो या इसको कम करो, क्योंकि ऑफ बजट बोरोइंग में फिर आप डेट सर्विसिंग में पैसा खर्च कर देते हो और फिर उस पैसे को जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट में लगाना था वो आप केवल और केवल ब्याज दे दे करके ही खत्म कर देते हो आपकी कमाई को। बोला ऐसे तो देश कैसे आगे बढ़ेगा। भाई सीधी बात है, आज इंडिया के हम सपने देख रहे हैं, कल ही हमने आर्टिकल देखा कि 2029 तक हम 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने का सोच रहे हैं जीडीपी वाइज। तो बोलो वो कैसे बनेगा जब ये जो 28 स्टेट और जो 8 यूटीज हैं, फिगर अगर करेक्ट करना चाहो तो कर देना कमेंट बॉक्स में, बोले ये ढंग से नहीं चलेंगे तो फिर कहाँ से काम चलेगा, प्रॉपर काम होना चाहिए।
ठीक है, केरल और तेलंगाना अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं इस प्रेशर की वजह से। ठीक है, साथ में एक तो ये पॉइंट हो गया। दूसरा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 2022-23 के बजट के टाइम पर एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट दी गई थी, वो थी special assistance as loan to state for capital expenditure. इसमें क्या था कि बिना किसी इंटरेस्ट के, बिना किसी इंटरेस्ट के स्टेट को, स्टेट्स जो हैं उनको पैसा दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, एक अलोकेशन कर दिया, उसमें से स्टेट अपने हिसाब से पैसा यूज कर सकते हैं, अलोकेट करवा सकते हैं, जिसमें उनको ब्याज नहीं देना, और वो पैसा जो है वो केवल और केवल कैपिटल एक्सपेंडिचर में यूज होगा। अब इससे क्या है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट अपने खुद के स्टेट की डेवलपमेंट इंश्योर करना चाहती है और सेंट्रल गवर्नमेंट की इस असिस्टेंस स्कीम का फायदा उठाना चाहती है, तो ऐसे में ऑफ बजट बोरोइंग जो है वो कम करनी पड़ेगी। ये कंडीशन थी सेंट्रल गवर्नमेंट की। इस वजह से स्टेट्स जो हैं वो कहीं ना कहीं प्रूडेंट हो रहे हैं। ठीक है, पर कई बार क्या होता है, चुनावी माहौल आ जाता है ना, तब मामला बिगड़ जाता है। अब धीरे धीरे क्या है, जो कैपिटल स्पेंडिंग है ये स्टेट्स राइज भी कर रहे हैं, पर सवाल ये है कि ये कितने दिन तक चलेगा। कारण क्या है कि इलेक्शंस जिस स्टेट में आ जाते हैं वहां पर मामला बिगड़ जाता है, फिर वो ये नहीं देखते, फिर जाती हुई सरकारें ये सोचती हैं कि दोबारा आने का तो गारंटी है नहीं, पर एक बार देख तो लेते हैं, पता नहीं ज़्यादा पैसा अगर लोगों को लुभाने का काम कर देंगे तो हो सकता है बेनिफिट हो जाए, जैसे कि बिजली फ्री में कर दो। ठीक है जी, तो कुल मिलाकर के ये दो चीज़ें बताई जा रही है। अच्छा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये जो पैसे दिए जा रहे हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए इस स्कीम के अंडर या फिर इस प्रोविजन में जिसका नाम है special assistance as loan to state for capital expenditure scheme, इसमें ये सिस्टम है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक मुश्त पैसा नहीं दे रही है, एकदम से नहीं दे रही है, इंस्टॉलमेंट्स में पैसा रिलीज कर रही है। अब वो इंस्टॉलमेंट में पैसा रिलीज कर रहा है मतलब थोड़ा थोड़ा पैसा आ रहा है, और सेंट्रल गवर्नमेंट ने सीधा किस तरीके की इंटेंशन शो की है कि हम पैसा देंगे पर किसी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए नहीं देंगे, किसी प्रोजेक्ट में थोड़ी शॉर्टेज अगर पड़ रही है तो उसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए देंगे। इसका मतलब स्टेट गवर्नमेंट को इंटरेस्ट फ्री बोरोइंग का बेनिफिट उठाना है तो पहले प्रोजेक्ट्स पे काम करना होगा, फिर जाके central government interest free loan देने के लिए तैयार है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो कहीं ना कहीं स्टेट्स को मजबूरी में डाल चुकी हैं कि जी उनको अब कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, ये सिचुएशन अभी बनी हुई है। बाकी तो देखो वक्त बताएगा, फिलहाल तो राइटर जो है वो अपनी तरफ से बता रही हैं, वो हमने देख लिया। बाकी तो एकदम एब्सोल्यूट टर्म्स में है कि जीएसडीपी का कितना परसेंट कहाँ जा रहा है। ठीक है, मेन मेन जो चीज़ थी वो हमने थीम वो समझ ली। इस वीडियो में तो देखो इतना ही था। Thank you very much.